Hello everyone, very very good morning. कैसे हो आप सब? हम सब तो बिल्कुल ठीक हैं और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बिल्कुल अच्छे होंगे और बहुत खुश होंगे। आप सभी का आपके अपने चैनल S.K Vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी को मेरी राम राम। अभी ये सुबह सात बजे का टाइम है, थोड़ा बहुत रसोई का काम निपटा लेती हूँ, तो सोचा कि चलो ब्लॉग की स्टार्टिंग भी कर ही लेती हूँ। और आज की वीडियो में आप सबको ये ठुक ठुक की आवाज़ कुछ ज़्यादा ही सुनाई देगी। वैसे ये शाम छः बजे का टाइम है जब मैं वीडियो में वॉइस ओवर कर रही हूँ, लेकिन चार नंबर फ्लैट पे काम चल रहा है, फ्लैट तैयार हो रहा है, तो सुबह से शाम तक ये ठुक ठुक की आवाज़ आती रहती है। आजकल तो मुझे नीटिंग की वीडियो बनाने में भी काफ़ी दिक्कत हो रही है, क्योंकि जब भी वीडियो बनाने के लिए बैठती हूँ तो ये ठुक ठुक की आवाज़ आती रहती है, नीचे तोड़ फोड़ चल रही है। और देखिए यहाँ पर फ्लैट में रहने का सुख भी है, लेकिन अगर मान लिया मैं पाँच नंबर पे रहती हूँ, छः नंबर पे कुछ काम चल रहा है या चार पे चल रहा है, थोड़ी सी भी आवाज़ होगी ना वो सारी ऐसी आती है जैसे मान लिया मेरे खुद के रूम में ये सब कुछ काम चल रहा है, तो यहाँ ये आवाज़ काफ़ी आती है। तो अभी रसोई में मैंने सब्जी काट के रख दी है, बर्तन वगैरह थे उनको सेट कर दिया है, थोड़े बहुत बर्तन थे उनको साफ़ कर दिया। फिर अभी मैंने सासू माँ को नहला दिया है। मुझे ये होता है कि झाड़ू पोछे वाली आए उससे पहले मैं अपने वाले जो काम है उनको कंप्लीट कर लेती हूँ। फिर क्या होता है ना कि वो झाड़ू पोछा कर रही हो और उसके बीच में मैं अपने काम करती रहूँ तो फिर साफ़ सफाई का कोई मतलब ही नहीं रह जाता, बीच बीच में वैसे ही पैर छप जाते हैं। तो इसी वजह से मैं यही कोशिश करती हूँ कि जब वो आए तो उससे पहले मेरे काम कंप्लीट हो जाएं। तो सासू माँ को नहला दिया है, सिर में तेल लगा के कंघी कर दी है। वैसे बाल काफ़ी छोटे हैं, टोपी पहननी है, लेकिन मैं कंघी इसलिए कर देती हूँ कि थोड़ी बहुत जो खारिश वगैरह सर्दियों में टोपी पहनने से हो जाती है वो कंघी करने से मिट जाती है, तो इसी वजह से मैंने कंघी भी कर दी है। और अभी इनके हाथ पैर की मालिश भी कर देती हूँ। और ढाई महीने का दवाई का कोर्स है इनका, अभी लगभग एक हफ्ते की दवाई बची है, सवा दो महीने हो गए इनको दवाई खाते हुए, तो एक हफ्ते की दवाई और खाएगी तो ढाई महीने का कोर्स पूरा हो जाएगा। वैसे लकवे की जो प्रॉब्लम है ना वो तो इनकी सारी ठीक हो चुकी है, लेकिन बहनों अब तो ये बुढ़ापा है और बुढ़ापे में बिल्कुल ठीक होना मुश्किल काम हो जाता है। अब तो थोड़ा बहुत अपना घूम फिर भी लेती है, चल लेती है, लेकिन जैसे हाथ है ना, अपने हाथ से अपने बटन नहीं बंद कर पाती है, खुद से नहा नहीं पाती है, तो ये सब काम तो मुझे ही करने होते हैं। तो इनको नहला दिया है, पहले कमीज़ पहना देती हूँ, स्वेटर पहना देती हूँ, क्योंकि ठंड है बहुत ज़्यादा, सर्दी लग रही है बच्चों को और बूढ़ों को ठंड लगती भी कुछ ज़्यादा ही है। तो ये है कि पैर की मालिश बाद में कर दूँगी, तो अभी टोपी भी पहना दी है और पैर की मालिश भी कर देती हूँ।
और चार पाँच दिन हो गए हैं, ठंड लग गई है, गले में ज़्यादा दिक्कत होती है, ये गला एकदम से भारी भारी सा हो गया है। और जब सुबह उठते हो ना तब तो ज़्यादा ही दिक्कत होती है, उस टाइम पे तो गले से आवाज़ भी नहीं निकलती है। फिर ये होता है सुबह गर्म पानी पी लेती हूँ, फिर अदरक वाली चाय वगैरह ले लेती हूँ, तो गले में थोड़ा सा आराम पड़ जाता है। और इसी वजह से कल मैंने कोई ब्लॉग वीडियो नहीं बनाई थी। कल तो कुछ ज़्यादा ही गले में दर्द हो गया था, ऐसा लग रहा था जैसे इन्फेक्शन हो गया है। फिर मैंने सोचा कि आज वीडियो क्लिप नहीं बनाती हूँ, वॉइस ओवर नहीं हो पाएगी। और अभी सासू माँ की मालिश कंप्लीट हो गई है, तो मैं अभी अपने बाथरूम वगैरह साथ के साथ साफ़ कर देती हूँ। फिर ये है कि पोचे वाली आएगी, झाड़ू लगाएगी, पोचा लगाएगी, वो अपना काम करती रहेगी। और फिर मैं बाथरूम वगैरह साफ़ करके मैं भी अपना नहा लूँगी। सासू माँ चल पड़ी है बाहर बालकनी में, मैंने कुर्सी वहाँ पर डाल दी है, तो ये कुछ देर के लिए वहाँ पर बैठेगी, घंटा डेढ़ घंटा जितनी देर इनसे आराम से बैठा जाएगा तब तक मैं अपने बाथरूम वगैरह धो देती हूँ, तो ये वाला काम भी कंप्लीट हो जाएगा। और एक ही यहाँ पर बाहर वॉश बेसिन है, इसको भी धो देती हूँ, क्योंकि बच्चे हैं, खाना खाने के बाद यहाँ पर हाथ धो लेते हैं, कुड़ला कर लेते हैं। और ये सोफ़े के कवर वगैरह हैं, इनको भी झाड़ के और दोबारा से बिछा देती हूँ, क्योंकि क्या होता है ना, जैसे मान लिया बच्चे बड़े बैठ जाते हैं तो ये इकट्ठे से हो जाते हैं, और फिर जब इनमें सिलवटें पड़ जाती हैं ना तो ये अच्छे नहीं लगते हैं। और सच बताऊँ ना, बाई चांस किसी दिन इनको आप झाड़ के ना बिछाओगे ना, उसी दिन कोई ना कोई मेहमान घर में ज़रूर आएगा। और मेरे साथ तो हमेशा ऐसा ही होता है, जिस दिन काम का खलीरा सा बिखरा पड़ा होता है ना, उस दिन तो कोई ना कोई ज़रूर आता है, और जिस दिन पूरा घर सेट करके रखा होता है ना, उस दिन कोई भी नहीं आता है। मैंने ये बात कई बार आजमा के देखी है। मान लिया कपड़े मैंने धो रखे होते हैं और उनको सुखा के कुर्सी पे रख दिया होता है, जिस दिन कुर्सी पे कपड़े रखे होंगे ना, प्रेस नहीं की होगी, उस दिन घर में मेहमान ज़रूर आएंगे। और मान लिया सारा काम समेट रखा है, घर चकाचक चमक रहा है, उस दिन कोई भी नहीं आएगा। ये मेरे साथ एक बार नहीं कई बार हो चुका है। लेकिन फिर ये होता है कि कभी-कभी कोई काम छूट जाता है, किसी और काम में लग जाते हैं, तो ज़रूरी नहीं होता है कि डेली हर काम हो पाए। तो अभी ये सोफ़े के कवर झाड़ के बिछा देती हूँ, फिर नहाना धोना हो जाएगा। अभी नहा ली हूँ, अपने बाल भी धो लिए हैं और साथ के साथ दो जोड़ी कपड़े थे, एक टी शर्ट लोअर और मेरी कुर्ती थी गरम वाली। और ये सब कपड़े मैं हाथ से ही धोती हूँ क्योंकि ऊनी कपड़े मशीन में कभी भी नहीं धोती हूँ। हाँ, सुखाने होते हैं तो इनको मैं मशीन में ज़रूर सुखा लेती हूँ। और एक वीडियो मैंने आप सबके साथ शेयर भी की हुई है कि हमारे जो स्वेटर वगैरह होते हैं इनको मशीन में किस तरीके से सुखाना चाहिए। ये होता है कि मशीन में ड्राई करने के बाद ये जल्दी से सूख जाते हैं, नहीं तो दो से तीन दिन लग जाएंगे इतनी मोटी कुर्ती सूखने में।
और धूप भी निकली हुई है तो अभी इनको सुखा देती हूँ, फिर अभी कंघी तो मैं नहीं करूँगी। बालों को सूती जो मेरी चुन्नी है उसमें ऐसे ही लपेट लूँगी क्योंकि फिर खाना वगैरह बनाऊँगी। गिल्ले बाल हैं, टपकते रहेंगे, ऐसे में मेरे कपड़े भी गिल्ले हो जाएँगे, काम नहीं चलेगा। तो ये है कि अभी कपड़े सूख जाएँगे और ये देखिए हमारी सासू माँ धूप सेक रही है, बैठी है आराम से। तो मैं भी अपना कपड़े वगैरह सुखा देती हूँ, फिर चलते हैं रसोई में। अभी सबसे पहले सब्ज़ी में ही छोंक लगा देती हूँ और ये तैयारी मैंने पहले से ही करके रखी हुई थी कि फिर बाद में नहा धो के रसोई में आऊँगी तो सब्ज़ी में छोंक लगा दूँगी, दही बिलो दूँगी, आटा वगैरह लगाऊँगी, तो ये सारे काम जल्दी जल्दी से कंप्लीट हो जाएँगे क्योंकि सब्ज़ी बनाने में इतना टाइम नहीं लगता है जितना कि इसको काटने में, तैयार करने में टाइम लगता है। तो ये सारा काम मैंने पहले से ही कंप्लीट कर दिया था और मैंने अपने लिए एक कप चाय भी बनने के लिए रख दी है कि नहा धो के आई हूँ, सर्दी लग रही है तो एक कप चाय पी लूँगी, बाद में आराम से अपना रोटी वगैरह बनाती रहूँगी। और सुबह के खाने में बना रही हूँ, आजकल जो टिंडे आ रहे हैं ना मार्केट में, देसी टिंडा नहीं है वो दूसरे वाला है, उसकी सब्ज़ी बना रही हूँ। और ये सब्ज़ी मेरे दोनों बेटे बिल्कुल भी नहीं खाते हैं। बाकी मैं, विशाल के पापा जी और विशाल की दादी जी, हम तीनों तो खाते हैं, लेकिन बच्चे बिल्कुल भी नहीं खाते। फिर इनके लिए मैं नमकीन चावल बनाऊंगी। और मुझे तो ऐसा लगता है कि सबके बच्चे ऐसे ही हैं, बहुत सारी सब्ज़ी ऐसी हैं जिनको बच्चे बिल्कुल भी नहीं खाते हैं, जबकि खानी चाहिए, लेकिन बच्चे नहीं खाते, ज़बरदस्ती कैसे खिलाएं उनको। तो ना खाएं तो फिर उनके लिए कुछ ना कुछ अलग से ज़रूर बनाना पड़ता है। तो इधर मैंने सब्ज़ी में छोंक लगा दिया है, फिर गैस का फ्लेम मैं लो कर दूंगी और जिस पतीले में मैंने सब्ज़ी काटी हुई थी ना, इसी से देखिए मैंने ढक दिया है और लो फ्लेम पर अब ये धीरे धीरे पकती रहेगी। तब तक मैं दही को भी बिलो देती हूँ। और आजकल मैं दही हर रोज़ नहीं बिलोती हूँ, तीन दिन की मलाई इकट्ठी करके एक दिन जमा देती हूँ, तो तीन दिन में एक दिन मक्खन निकाल लेती हूँ और बाकी के बीच में दो दिन ऐसे ही दही जमा देती हूँ बिना मलाई वाले दूध की। तो फिर वो दही ऐसे ही खा लेते हैं, क्योंकि बिना मलाई वाले दूध में मक्खन तो निकलेगा नहीं, मलाई होगी तभी उसमें कुछ मक्खन निकलेगा। तो इसी वजह से मैं सोचती हूँ कि रोज़ रोज़ काम बढ़ जाता है, बहुत सारे काम हो जाते हैं, तो तीन दिन में एक बार मैं मक्खन बना लेती हूँ। इधर मैंने बच्चों के लिए नमकीन चावल भी बनने के लिए रख दिए हैं कुकर में और इधर मैं अपना दही को बिलो लेती हूँ। तो ये देखिए सब्जी बन के तैयार हो गई है, बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनी है। अब सर्दियाँ हैं तो हरा धनिया इन दिनों में तो बहुत होता है और धनिए से सब्जी का स्वाद ऑटोमेटिक और ज़्यादा हो जाता है। और मुझे तो ज़्यादा धनिया जब सब्जी में होता है ना तो बहुत अच्छी लगती है। तो ये देखिए सब्जी तो बन के हो गई है हमारी तैयार। और अब मैं आटा वगैरह लगा के साथ के साथ रोटी बनानी भी शुरू कर देती हूँ।
तो लो जी, रोटियां भी बनके हो गई हैं तैयार। तो आप सब भी आइए और हमारे साथ सुबह का खाना खा लीजिए। और आज की इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करती हूँ। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। राधा स्वामी, राधे राधे, जय श्री राधे, बाय बाय। खुश रहिए और अपना अपना ध्यान रखिए।